तो हलो दोस्तो नमस्कार में मिश्टर पिशुडू राज और आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तो और आप लोगों ने देखा होगा कि मालती और अरजुल की जुखर साथी हो गई है तो दोस्तो मैं बताना चाहता हूं कि मतलब आप लोगों ने देखा कोई नहीं राजते बोली और यहां भी घर जवाई घर नहीं आई अपने माई के गई बोली जब अरजुल से हमारा बतनामी हो गया है तो हम उनी साथी करेंगे उनी के साथ रहेंगे मैं बोला और दोस्तो जितने विया आडियो थे सब सही थे और कोई ऐसा नहीं था और हमारे बेज्वारों को लग रहा था पर विक डूसरे को इस तरह करने के लिए लगा रहे थे लेखिन दोस्तो आडियो असा ही था वेडियो विस एचिता और उसके बात सबस्दाल गई मैं बैठा के पूछा मालती बोलो क्या हुआ क्यों ऐसा करना चाहते हैं तो मालती बोली हम नौराप्ती के एक दिर पहले से हम लोग प्यार किये और उसके बाद जब आप मारते थे हमको तो देखते थे तो उनको बहुत बुरा लगता था ऐसे ऐसे हो के हमारे कुछ दुराबलियों सब कुछ करते थे इसलिए हम दुनों प्यार करने लगे और हम अगर अगर उनको कुछ हो गया तो हम robić जीपाएंगे हमको कुछ हो गया तो ओनरेंजे मुझे Miche इतनी बिज्जते होई हम नहीं जीएंगे, किसी भी तर है, मैं नहीं जी पाऊंगी, तो मैं बोला, अगर ऐसा बात है चलो, मैं करा देता हूँ, तु नहीं आज करा देबा, बियां केस कही दिवा, मैं बोला, नहीं, मैं कुछ नहीं करूंगा, जो करना है, तुम कर लो, जो तुम खुश रहो बस यह है कि ऐसा ना करना कि ए चीज ले करके कि तुम कहना कि कोई बात हमसे अलग और हां मालती जहां भी हो एक वीडियो डाल देना कि आज से हमारे पती हैं और हमसे कोई विश्मु राज से नहीं मतलब है यह ना हो कि चार दिन बाद जब अगर ऐसा हो कि म अजिए और मैं ही कहना चाहता हूं कि और यह भी बोला कि सब दोनों लोग को सीधे कि वताइए आपकी पतनी क्या करेंगी ओ सीधे बोलें और मालती बोलें हम दीदी मनालिव हम जंती उसे हमार मैंटर है त्वहार ना है मैंटर है हमर साधी करवाद है नहीं तो हम नाई जी कि में बोला चलो मैं क्या करूं दोस्तो मरता क्या नहीं करता है जब मेरे साथ मैं खुश रह रही हो तो मैं क्या करयाए रात को यह फोन की उसके बाद आएं आएं था कि मैं चाल चल्वाएं चाल चल्वाएं उसके बाद फिर मंदीर सिंदूर पहिनाई लेकर चले गए यह कहना चाहता हूं दोस्तों मेरी उसमें कोई नहीं जब मेरी बीबी मुझे से खुशी नहीं थी और वो अपने लीबी से नहीं खुशते तो हम का करें भाई अब मालती जाने अरजुन जाने मैं तीसरा कुछ नहीं जान सकता कि क्या मैटा रहे क्या नहीं है पैसे है पैसे नहीं है बसे कहना चाहता हूं कि जहां रहे खुश रहे हैं हाँ अगर मेरा वच्छा 18 साल से अगर मेरा वच्छा एक्सेट करता कि मैं अपने पीता के पास रहूंगा तो हमें कोई धिक्कत नहीं है बेटे बोलेगा कि बाकि मैं एचीज करना उची समझा कि ऐसा लाहो कि कल मेरे सामने कोई कुछ लोग कर ले तो हमारा परिवार बरबाद होगा ओ कर ले उनका परिवार बरबाद होगा और रियल में होता कि लोग सुसाइट कर लेते हैं क्योंकि बोलने ही इतना बिज्जिती होने के बाद हम नहीं जी पाएंगे और हम सुसाइट कर लेंगे इसलिए मैंने करवाया अगर किसी को कोई चीज हो तो बताएए कि मैंने सही किया पिलत किया